तो चलिए समझते हैं Vont Hoff Factor in case of weak electrolyte. Dissociation के केसेस में हमने डिस्कस किए थे, ठीक है। वीक इलेक्ट्रोलाइट जब पानी में डालते डिसोसिएट्स होता है तो Vont Hoff Factor और डिग्री ऑफ डिसोसिएशन के बीच में क्या रिलेशन होते हैं, कैसे कैलकुलेट किया जाता है, मैंने सब कुछ जो है प्रीवियसली video lessons में डिस्कस किए हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा रिकैप्चुलेशन करते हैं, ठीक है। तो डिसोसिएशन के केसेस में हम जो आई का वैल्यू जो है Vont Hoff Factor जो है वो हम ऐसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। Vont Hoff Factors कैसे आता है यहाँ पे, जैसे वन माइनस अल्फ़ा, ठीक है, प्लस क्या आता है, प्लस एन अल्फ़ा आता है, ठीक है, Vont Hoff Factor. और इसी को हमने सॉल्व किया था, ठीक है। सॉल्व करते हुए लास्ट में हमको कंक्लूजन निकला निकाला था, हमने कंक्लूजन निकाला था डिग्री ऑफ डिसोसिएशन और Vont Hoff Factor के बीच में, और वो हमको आया था one minus Vont Hoff Factor और वन माइनस क्या आया था, एन, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, Vont Hoff Factor या डिग्री ऑफ डिसोसिएशन जो है इस फार्मूले से हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है, कैलकुलेट कर सकते हैं in case of weak electrolyte जो पानी में डिसोसिएट्स होता हो। लेकिन एसोसिएशन अगर होता हो तो इसके बारे में हमने नहीं पढ़ा था, ठीक है। तो आज हम डिस्कस करेंगे एसोसिएशन के बारे में। तो अच्छे से देखना है, ध्यान से देखना है, ठीक है, समझना है इस चीज़ को, एसोसिएशन को एक बार समझ में आएंगे तो लाइफ टाइम बिल्कुल ज़िंदगी में नहीं भूलेंगे कि एसोसिएशन की वजह से से फॉर एग्जांपल जब कोई वीक इलेक्ट्रोलाइट एसोसिएट होता है तो Vont Hoff Factor कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल पेशेंस रखना है। तो चलिए मान लेते हैं हमारे पास एसिटिक एसिड है, ठीक है, एसिटिक एसिड है जो कि बेंजीन में डालते ही एसोसिएट्स होता है। एसोसिएशन का मतलब क्या है, देखो अगर आपके पास दो से for example acetic acid molecules है, ठीक है, इस तरीके से दो एसिटिक एसिड मॉलिक्यूल्स, ये एक का स्ट्रक्चर हुआ और दूसरे का मैं यहाँ पे बनाता हूँ, जैसे यहाँ पर O, ठीक है, और यहाँ पर आएंगे H, ठीक, अब यहाँ पे डबल बॉन्ड O आएंगे, ठीक है, और ये सी एच थ्री। आपके पास थे दो, ठीक है, दो इस तरीके से एसिटिक एसिड, ये थ्योरेटिकल है। अगर आप इसको पानी में डालेंगे, ठीक है, सॉरी बेंजीन में डालेंगे, तो यहाँ पे इंटर मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है इनके बीच में, ठीक है, क्योंकि बेंजीन नॉन पोलर है तो इसके साथ तो इंट्रैक्शन दिखाएगा ही नहीं, तो यहाँ पे इन दो एसिटिक एसिड के बीच में ही इंट्रैक्शन होता है, जिससे दो एसिटिक एसिड मॉलिक्यूल मिलके एक बनाता है इस तरीके से, ठीक है। इसको हम बोलते हैं डायमराइजेशन, ठीक है, डायमराइज होना इसी को बोलते हैं। प्रीवियस video lesson में भी बताया था, फिर भी यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, ठीक है, डायमराइज होना। तो एसिटिक एसिड को हम किस में डालेंगे, बेंजीन में, ठीक है, बेंजीन में हम डालेंगे, बेंजीन में, तो ये डायमराइज होता है। डायमराइज का मतलब दो एसिटिक एसिड मिल रहा है, तो इसका फार्मूला बनेगा C H three C O H और यहाँ पे टू आइस। बैलेंस करो इसको, तो यहाँ पे क्या लगाएंगे, टू, ठीक है, वीक इलेक्ट्रोलाइट है तो पार्शियल एसोसिएशन होगा। तो मान लेते हैं T is equal to zero पे हमारे पास जो से फॉर एग्जांपल एसिटिक एसिड है वो हमने सौ लिया, ठीक है, ठीक है, सौ लिए, और से फॉर एग्जांपल टाइम्स टी ज़ीरो पे जो है इसकी कुछ एसोसिएशन नहीं होगा तो ये भी ज़ीरो आएंगे, लेकिन times T equal to T पर कुछ अमाउंट जो है टूट जाएंगे, ठीक है, टूटेंगे और वो एसोसिएट्स हो जाएंगे बेंजीन में। तो समझ लेते हैं हम से फॉर एग्जांपल इसका फिफ्टी जो है टूट गया, ठीक है, फिफ्टी जो है इसका टूटा और फिफ्टी टूट के इसका क्या होना है, एसोसिएशन। अब फिफ्टी टूट के एसोसिएशन होना है, ठीक है, एसोसिएशन, एसोसिएशन अगर होता है तो हमारे पास टूटे कितने, पचास मालिक्यूल, ठीक है, पचास मालिक्यूल जो है टूट गया से फॉर एग्जांपल, लेकिन बेंजीन में जाते जाते ही ये एकदम से टूट जाएंगे पचास मालिक्यूल में, लेकिन यही पचास मालिक्यूल जो है फिर से एसोसिएट्स होके, अगर से फॉर एग्जांपल यहाँ पे एसोसिएट्स हो रहा है तो एसोसिएट्स होने के लिए दो मालिक्यूल इस तरीके से एसोसिएट्स हो रहा है तो इसको डिवाइडेड बाई टू कर दो तो कितने आएंगे, ट्वेंटी फाइव। तो एसोसिएट्स का मतलब यहाँ पे कितना आएंगे, ट्वेंटी फाइव ही आपको मालिक्यूल आएंगे, मीन्स क्वांटिटी ऑफ सॉल्यूट जो है घट रहा है। ये आपका थ्योरेटिकल है, ये आपका क्या है, थ्योरेटिकल्स, ठीक है। से for example this is the theoretical और ये ऑब्जर्विड है और यहाँ पर फिफ्टी है, फिफ्टी यानी कि से फॉर एग्जांपल एसोसिएटेड फॉर्म में है और यहाँ पे ट्वेंटी फाइव है, तो इन दोनों को सम करेंगे तो कितना आया, सेवेंटी फाइव, ठीक है। तो यहाँ पर इसके लिए आई का वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो कितना है, ऑब्जर्विट हमारा सेवेंटी फाइव है, ये कितने थे हमने हंड्रेड, तो यहाँ पे आएंगे बेटा पॉइंट सेवन फाइव आएंगे, ठीक है, which is यानी कि से for example less than one, ठीक है। तो इसीलिए आई का वैल्यू एसोसिएशन के केसेस में वन से लेस भी आता है, ये हमको पता है, ठीक है। अब हम एक जनरलाइज्ड फार्मूला बनाएंगे, जनरलाइज्ड फार्मूला, ठीक है। जनरलाइज्ड फार्मूला कैसे बनाएंगे, देखो जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास, ठीक है, आ, ये एन टाइम्स जो है से फॉर एग्जांपल ए मालिक्यूल्स था हमारे पास, जब इसको हमने किसी नॉन पोलर जो है सॉल्वेंट में डाला तो इसकी एसोसिएशन हुआ, एसोसिएशन जब हो जाएंगे तो ए टाइम्स एन बनेंगे, ठीक है, ए टाइम्स क्या बनेंगे, एन, ठीक। तो यहाँ पर इसका ए टाइम्स एन बनता है, ठीक है, ए टाइम्स एन, ठीक। अब यहाँ पे हम t is equal to zero पे, t is equal to zero पे से फॉर एग्जांपल मान लेते हैं इसका हमने वन मोल लिया, तो t is equal to zero पे इसका कुछ नहीं टूटा, जैसे इसका ज़ीरो आ गया, ठीक है, t is equal to t पे ज़ीरो पे। अगर कुछ टाइम के बाद जो है t is equal to t पे इसका कुछ अमाउंट जो है टूट जाएंगे और वो नॉन पोलर सॉलिड में जाते हैं, एसोसिएट्स होगा, तो मान लेते हैं इसका अल्फ़ा नंबर जो है से फॉर एग्जांपल टूटा। हम एसोसिएशन को भी अल्फ़ा से डिनोट करते हैं, लेकिन कुछ बुक में एसोसिएशन को बीटा से डिनोट करते हैं, कोई टेंशन नहीं है, अल्फ़ा से भी डिनोट कर सकते हैं, ठीक है, अल्फ़ा। तो यहाँ पे कितना रहेगा, वन माइनस अल्फ़ा, ठीक। अब यहाँ पे ये तो अल्फ़ा बना, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, एसोसिएट, एसोसिएट होता है तो हम क्या करते हैं, उसको डिवाइड करते हैं, ठीक है, डिवाइड करते हैं। तो यहाँ पे से फॉर एग्जांपल यहाँ पे टू से हमने डिवाइड किया इस टू से, तो यहाँ पे एन की वैल्यू से क्या करना पड़ेगा, इसको डिवाइड, तो अल्फ़ा डिवाइडेड बाई क्या आएंगे, एन। तो ये हमारा क्या है, ऑब्जर्विट है, ये हमारा ऑब्जर्विट और ये हमारा थ्योरेटिकल है, कोई टेंशन नहीं है, यहाँ तक तो समझ आना चाहिए, बहुत ईजी है, ठीक है, ऑब्जर्विट, ठीक। अच्छा, अब मान लेते हैं इसके लिए आई का वैल्यू अगर आपको कैलकुलेट करना है, vont Hoff Factor का वैल्यू, ठीक है, vont Hoff Factor का वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो क्या आएंगे, सबसे पहले ऑब्जर्विट हमारे पास क्या है, वन माइनस अल्फ़ा प्लस क्या है, अल्फ़ा डिवाइडेड बाय एन है, ठीक, और होल डिवाइडेड बाय थ्योरेटिकल कितना है हमारे पास, वन, ठीक। अच्छा, अब इसको हम सॉल्व करो, ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे, मैं यहाँ पे करता हूँ, ठीक है, ठीक, इसको क्या करना है, हमको सॉल्व करना है, ठीक है, इस इक्वेशन को। तो वन से इसको डिवाइड करेंगे तो वही वापस आएगा, तो यहाँ पे vont Hoff Factor जो है उसका वैल्यू आएगा one minus alpha plus alpha divided by क्या आएंगे, एन, ठीक। वन को इस साइड कर दो, ठीक है, इस वन को, तो या से for example alpha plus alpha divided by N को इस साइड कर दो, तो यहाँ पे आई, ठीक है, प्लस आएंगे अल्फ़ा, ठीक है, plus alpha divided by N आएंगे, क्योंकि यहाँ पे ये माइनस है तो इस साइड ले लो, प्लस हो जाएंगे, इक्वल टू क्या आएगा वन। तो आई को इस साइड कर दो, तो यहाँ पे आएंगे alpha plus alpha divided by N is equal to one minus क्या आएंगे, ठीक है, वन माइनस आई आएंगे, ठीक, vont Hoff Factor ये प्लस है, इस साइड माइनस हो जाएंगे, ठीक है। बहुत सिंपल कैलकुलेशंस है, इतना टेंशन नहीं लेना है। तो यहाँ पे कॉमन निकालो अल्फ़ा को, तो ये आएंगे one plus one divided by N, ठीक है, इक्वल टू वन माइनस क्या आएंगे आई। अब इसका एलसीएम ले लो, ठीक है, तो एलसीएम अगर लेंगे तो अल्फ़ा इंटू आ जाएगा एन प्लस वन, ठीक है, N plus one divided by क्या आएंगे एन, ठीक, तो यहाँ पे इक्वल टू वन माइनस क्या है, वन माइनस आई, ठीक। अब मैं इसको यहाँ पे लिखता हूँ, ठीक है, ठीक, ये आया हमारे पास, ठीक है। तो यहाँ पर आप इधर देखो, इसको अल्फ़ा का वैल्यू जो है यहाँ से हम कैलकुलेट कर सकते हैं, तो अल्फ़ा इज इक्वल टू क्या हो जाएंगे, ये इसको यहाँ पे ट्रांसपोज कर दो तो डिवाइड को जाएंगे, तो यहाँ पे one minus one of factor divided by क्या आएंगे एन प्लस वन, ठीक है, होल डिवाइडेड बाई क्या है एन। तो इनको यहाँ पे मल्टीप्लाई के लिए ले लो, तो इसको हम लिख सकते हैं, ठीक है, इसको हम लिख सकते हैं, मैं यहाँ पे लिखूँगा, ठीक, अल्फ़ा इज इक्वल टू, ठीक है, alpha is equal to one minus I, ठीक है, one minus I divided by, ठीक है, एन को हमने ऊपर डिवाइड को लिया तो यहाँ पे आएंगे, सॉरी मल्टीप्लाई को, तो यहाँ पे one minus I into N आएंगे और नीचे क्या रहेगा, N plus one. So this is the value, ठीक है, फार्मूला और relation between degree of association, alpha इस बार क्या है, डिग्री ऑफ एसोसिएशन है, ठीक है, it is the degree of association, that is the D O A, degree of association, ठीक है। तो डिग्री ऑफ एसोसिएशन कैलकुलेट कर सकते हैं, vont Hoff Factor का वैल्यू भी हम कैलकुलेट कर सकते हैं एसोसिएशन के लिए। तो इस तरीके से हम करते हैं, ठीक है। तो ये रहा आपका लास्ट टॉपिक था ये solution का। तो, तो थो-, और एक चीज़ मैं बताना भूल गया था, ठीक है, कल जो मैंने आप लोगों को, आ, बताया था कि डिसोसिएशन और एसोसिएशन का क्या इफेक्ट होता है, ठीक है, डिसोसिएशन, डिसोसिएशन और एसोसिएशन का, ठीक, ये बताया था ना आप लोगों को, डिसोसिएशन और एसोसिएशन का क्या इफेक्ट होता है, किस पर, क्वांटिटी ऑफ सॉल्यूट, यही तो बताया था, ठीक है, क्वांटिटी ऑफ सॉल्यूट फिर से एक बार समझ लो यहाँ पे, क्योंकि vont Hoff Factor का वैल्यू दूसरे तरीके से भी कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है, dissociation, quantity of solute, Colligetive Properties और क्या है मोलर मास, ठीक, इस पे क्या इफेक्ट होता है, तो हमने कल बताया। तो क्वांटिटी ऑफ सॉल्यूट जो है डिसोसिएशन की केसेस में क्या होता है, इंक्रीज, क्योंकि मा-, मालिक्यूल जो डिसोसिएट्स हो रहा है, ठीक है, एक के दो बन रहा है, तो Colligetive Properties डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है क्वांटिटी ऑफ सॉल्यूट से, तो ये भी इंक्रीज हो जाता है। और मैंने कहा था अगर मालिक्यूल को सॉल्वेंट में डालेंगे, अगर मेरे पास एक मालिक्यूल है से फॉर एग्जांपल, तो इसको सॉल्वेंट में डालते इसके कितने एक के दो बन रहे हैं, तो इसका मोलर मास जो है वो क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे, ठीक है, मोलर मास जो है इन दोनों का इसकी कंपेरिजन में कम हो जाएंगे, तो यहाँ पे मोलर मास डिसोसिएशन की केसेस में डिक्रीज होता है। अब इसका उल्टा होता है, यहाँ पे ये डिक्रीज हो जाएंगे quantity of solute, Colligetive Properties भी डिक्रीज हो जाएगा, लेकिन मोलर मास इंक्रीज हो जाएंगे। अब देखो यहाँ पे Vont Hoff Factor is defined it as observed Colligetive Properties था, ठीक है, ऑब्जर्व्ड क्या था, Colligetive Properties डिवाइडेड बाय क्या था, थ्योरेटिकल Colligetive Properties था, ठीक है, थ्योरेटिकल Colligetive Properties. अब इसको हम लिख सकते हैं, देखो, ठीक है, ऑब्जर्व्ड Colligetive Properties, ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास आएंगे ऑब्जर्व्ड मोलर मास आएंगे और थ्योरेटिकल मोलर मास आएंगे, ठीक है। लेकिन हमारा जो ऑब्जर्व्ड मोलर मास जो है, ऑब्जर्व्ड मोलर मास जो है in case of से फॉर एग्जांपल, अ, डिसोसिएशन, ठीक है, तो वो क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, ठीक है, Colligetive Properties क्या हो रहा है, इंक्रीज, तो ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो हम क्या करते हैं, देखो यहाँ पे ऑब्जर्व्ड के बजाय पहले क्या लिखते हैं, थ्योरेटिकल, हम क्या लिखते हैं, मोलर मास, ठीक है, theoretical molar mass ठीक है, theoretical molar mass divided by क्या लिखेंगे, ऑब्जर्विड मोलर मास लिखते हैं, याद रखना, ठीक। ये क्यों लिखा हमने, क्योंकि Colligetive Properties जो है वो क्या हो रहा है यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है, लेकिन मोलर मास क्या हो रहा है, डिक्रीज। तो मोलर मास अगर डिक्रीज हो रहा है तो थ्योरेटिकल मोलर मास क्या होना चाहिए, इंक्रीज, ऑब्जर्व मोलर मास क्या होना चाहिए, डिक्रीज। तो ये इन्वर्स होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे बुक में लिखा होता है कि आई ए को इस तरीके से भी कैलकुलेट करते हैं कि थ्योरेटिकल मोलर मास, ठीक है, थ्योरेटिकल, थ्योरेटिकल मोलर मास, ठीक है, ओवर क्या आता है, ऑब्जर्विड मोलर मास, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। नहीं तो हमारा मेन जो फार्मूला है वो क्या है, ऑब्जर्विड Colligetive Properties और थ्योरेटिकल Colligetive Properties. तो ये चीज़ें याद रखना है। तो ये हुआ आपका लास्ट से फॉर एग्जांपल Solution chapter का लास्ट जो है video lesson है, ठीक है। तो ये सब जो है से फॉर एग्जांपल आपको अच्छे से video lesson जितने भी मैंने बनाया है सॉल्यूशंस पे अभी तक जो है ये एटीन से यानी कि लेक्चर, लेक्चर मैंने दिए हैं, ठीक है, इसको, आ, यानी कि काउंट करके। तो इन सब एटीन लेक्चर्स को अच्छे से देखो पहले से, ठीक है, मैंने सीरीज़ वाइज बनाया है। तो अगर कोई कन्फ्यूजन आता है तो आप मुझे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो नेक्स्ट video lesson में थोड़ा सा रिकैप्चुलेट करके solution को मैं काइनेटिक केमिस्ट्री जो है स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है। तो thanks for watching my video lessons.